Hello friends, Ruby's cookbook में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएंगे प्याज पोस्तो का रेसिपी, जो एक bengali dish है। इसके लिए मैंने प्याज को छील के ले लिया है। इसको हम बीच में से चीरा लगा के छोटा-छोटा टुकड़ा में इसको काट के ले लेंगे। तो देखिए इस तरह से एकदम जितना बारीक आप काट सकते हैं उसी हिसाब से एकदम बारीक काट के प्याज को ले लें। और प्याज पोस्तो किसको पसंद नहीं आएगी, पोस्तो वाली रेसिपी तो सब ज़्यादातर सभी को पसंद आते हैं। तो देखिए इस तरह से बारीक प्याज को हमने काट के ले लिया है। यहाँ पे दो टमाटर लिए हैं, चार हरी मिर्ची लिए हैं। पॉपी सीड बोलो या पोस्तो, इसमें दो हरी मिर्च डाल के हमने पेस्ट बना लिया है। अब एक कढ़ाई को चढ़ा के हम सरसों ऑयल दो तीन चम्मच डाल देंगे। ऑयल को थोड़ा सा गर्म होने देंगे। जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा तो इसमें ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच जीरा, एक सूखे मिर्च। उसके बाद इसको अच्छे से फूटने देंगे। तो देखिए ये थोड़ा सा फूट गया है तो इसमें हम ऐड करेंगे बारीक कट किया हुआ प्याज को। अब प्याज डाल के हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए इसको एक दो मिनट चला के मिक्स कर लेना है। प्याज पोस्तो को ना आप सरसों तेल में ही बनाएं तभी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब मीडियम टू लो फ्लेम में इसको तीन से चार मिनट के लिए हम ढक देंगे। तो देखिए तीन से चार मिनट हो गया है, प्याज थोड़ा सा सॉफ्ट हो गया है। इसको हम अच्छे से चला लेंगे। प्याज को अच्छे से चलाने के बाद फिर से दो से तीन मिनट के लिए ढक दीजिए। प्याज को यहाँ पे अच्छे से गुलाबी करना है तभी बहुत अच्छा टेस्ट आएगा और प्याज भुनेगा तो उसका स्वाद और भी बढ़ेगा। तो देखिए प्याज अच्छे से भून गया है और इसको अब हम अच्छे से चला लेंगे और इसमें हम ऐड करेंगे दो तीन कटी हुई हरी मिर्च। हरी मिर्च मैंने पोस्तों के साथ भी पीसी थी और इसमें ऐड करेंगे कटा हुआ दो टमाटर और काश्मीरी लाल मिर्च आधा छोटा चम्मच और थोड़ा सा यहाँ पे ऐड करेंगे हल्दी पाउडर। उसके बाद इसमें ऐड करेंगे जो पोस्तो हमने पीस के रखी थी उसको हम डाल देंगे। देखिए पोस्तो हमने डाल दिया है और कटोरी में थोड़ा पोस्तो लगा हुआ है तो उसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसको भी हम ऐड कर देंगे। तो एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक। तो देखिए सब चीज़ हमने डाल दिया है। उसके बाद अच्छे से मिक्स करने के बाद मीडियम टू लो फ्लेम में चार से पाँच मिनट के लिए इसको ढक दीजिए, जैसे टमाटर पोस्तो अच्छे से प्याज के साथ मिक्स हो जाए। तो देखिए इसको हमने ढक दिया है और चार से पाँच मिनट हो गया है। तो देखिए टमाटर भी एकदम सॉफ्ट हो गया है। आप बीच-बीच में एक बार करके चलाते रहिए। तो देखिए कितना अच्छा से टमाटर पोस्तो प्याज एकदम मिक्स हो गया है। अब बिना ढके ही दो से तीन मिनट इसको अच्छे से चला लेना है। देखिए कढ़ाई से प्याज और टमाटर ये पोस्तो सब छोड़ने लगा है। इसका मतलब प्याज पोस्तो अच्छे से भून गया है। इसके बाद लास्ट में आप थोड़ा सा आधा छोटा चम्मच सरसों का ऑयल डाल दीजिए। सरसों का ऑयल ऐड करने से इसका टेस्ट को बढ़ाता है और ये डाला भी जाता है, तो आप ज़रूर डालें। तो देखिए प्याज पोस्तो बनके तैयार है। इसे आप रोटी, चावल कोई भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। ऊपर से हमने दो हरी मिर्च डाले हैं, या आप तीखा पसंद है तो आप इसे डाल सकते हैं। तो देखिए टेस्टी टेस्टी प्याज पोस्तो का रेसिपी बनके तैयार है। अगर आपको ये प्याज पोस्तो का रेसिपी अच्छा लगा तो please like and subscribe to my channel. Thank you for watching.